हेलो बच्चों बच्चों आप सभी का मेरे चैनल पर स्वागत है। मैं आज आपको कवि Giridhar राय की एक कुंडली पढ़ा रही हूँ। यदि आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिए। तो चलो मैं शुरू करती हूँ। झूठा मीठे बचन कही ऋण उधार ले जाए, लेत परम सुख उपजे लेके दियो न जाए, लेके दियो न जाए, ऊंच अरु नीच बतावे, ऋण उधार की रीति मांगते मारन धावे। कह Giridhar कवि राय, जानी रहे मन में रूठा, बहुत दिना हो जाए, कहे तेरो कागज झूठा। इस कुंडली में कवि Giridhar राय जी ने हमें ऐसे लोगों से सावधान रहने के लिए कहा है जो पैसे उधार तो ले लेते हैं पर वापस रिटर्न नहीं देते हैं। तो इस कुंडली का पहले मैं आपको शब्दों के हिसाब से सरल अर्थ बताऊंगी और उसके बाद भावार्थ बताऊंगी। आप वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। तो देखिए, झूठा मीठे वचन कही, यहाँ पर कवि कह रहे हैं कि झूठा का मतलब है झूठे व्यक्ति, मीठे वचन मतलब मीठी मीठी बातें, कही मतलब बोलकर, कि जो लोग झूठे होते हैं वे मीठी मीठी बातें बोलकर ऋण उधार ले जाए। आपको सबसे पहले ऋण का मतलब समझा देती हूँ। ऋण का मतलब होता है उधार लिया हुआ पैसा। जब हम किसी से पैसे मांगते हैं, जैसे हम बैंक से बैंक से लोन लेते हैं ना, फिर वापस भी देना पड़ता है। तो इसमें कवि कह रहे हैं कि जो झूठा व्यक्ति होता है वो मीठी मीठी बातें बोलकर ऋण उधार ले जाए, मतलब वह दूसरों से पैसे उधार ले लेता है। लेत परम सुख उपजे, लेत मतलब लेते समय, पैसे लेते समय, परम मतलब बहुत ज़्यादा, सुख का मतलब है आनंद, मज़ा, खुशी, उपजे यानी प्राप्त होती है कि जो जो उधार लेता है उसे बहुत ज़्यादा सुख की प्राप्ति होती है। लेके दियो न जाए, लेकिन वह पैसे लेकर दियो न जाए का मतलब है कि वह रिटर्न नहीं करता है, वह वापस नहीं देता है। जिससे उसने उधार लिए होते हैं पैसे, उसको वह पैसा वापस नहीं देता है। लेके दियो ना जाए, वह पैसा वापस नहीं देता है। ऊंच अरु नीच बतावे, अरु का मतलब होता है और, कि ऊंच और नीच बतावे यानी बोलता है। इसका मतलब है कि वह झूठी झूठी बातें बताता है, वह बहाने बनाता है, वह अपना दुखड़ा सुनाने लगता है, लेकिन वह पैसा वापस नहीं देता है। आगे देखिए, ऋण उधार की रीति। यहाँ पर कवि कह रहे हैं कि ऋण मतलब कर्ज या उधार, दोनों एक ही बात है कि उधार या कर्ज की का यही नियम है। रीति का मतलब है नियम, कि कर्ज का तो यही नियम है। मांगते मारन धावे, मांगते यानी मांगते समय, मारने यानी मारने के लिए, धावे यानी दौड़ता है कि जब उधार देने वाला उधार लेने वाले से पैसा मांगता है तो वह उसे मारने दौड़ता है। कह गिरधर कवि राय, यहाँ पर कवि गिरधर राय जी कह रहे हैं कि जानी रहे मन में रूठा, और वह क्या करता है, वह मन ही मन उससे नाराज भी रहता है, क्योंकि वह पैसा मांगता है इसीलिए वह मन ही मन उससे नाराज रहता है, पैसा मांगने वाले से नाराज रहता है। बहुत दिना हो जाए कहे तेरो कागज झूठा, और जब बहुत समय निकल जाता है, बहुत दिन बीत जाते हैं, तब जो उधार लेने वाला होता है ना, वो उधार देने वाले से प्रूफ मांगता है कि आप मुझे प्रूफ दिखाइए कि मैंने आपसे पैसे उधार लिए हैं। तो जब उधार देने वाला पेपर या फिर कागज़ दिखाता है तो उधार लेने वाला उसे क्या करता है, झूठा साबित कर देता है, झूठा सिद्ध कर देता है। कहे तेरो कागज़ झूठा, मतलब जो पेपर होते हैं जिन पर सब लिखा होता है कि उसने उधार लिया है, वो सब झूठे हैं। ठीक है, अब इसका आप भावार्थ देखिए। इस कुंडली के माध्यम से कभी सावधान रखने के लिए, सावधान रहने के लिए कह रहे हैं। वे कह रहे हैं कि झूठा व्यक्ति हमेशा मीठे वचन बोलता है, मीठी मीठी बातें करके वह हमेशा दूसरों से रुपए भी उधार ले जाता है। रुपए उधार लेते समय तो उसे बहुत सुख मिलता है, परंतु वह जिस व्यक्ति से उधार लेता है उसे उसके पैसे वापस नहीं देता है। पैसा मांगने पर वह अपना दुखड़ा सुनाने लगता है। गिरिधर कवि कहते हैं कि कर्ज का यह नियम है कि पैसा वापस मांगने पर कर्जदार उधार देने वाले को मारने दौड़ता है। वह मनी मन उससे नाराज भी रहता है। बहुत समय निकल जाने पर वह उधार देने वाले को झूठा भी साबित कर देता है। वह उधार देने वाले से उधार देने का प्रमाण मांगता है, मतलब प्रूफ मांगता है। उधार देने वाला जब उधार के लेन देन के कागज़ दिखाता है तो उधार लेने वाला उसे झूठा सिद्ध कर देता है। आशा करती हूँ कि आपको ये कुंडली समझ में आ गई होगी। धन्यवाद।